नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कन्या राशि के लिए मंगल का वक्री होना। दोस्तों, मंगल जो है 10 सितंबर 2020 को वक्री होने जा रहे हैं और कन्या राशि वालों के ऊपर क्या प्रभाव डालेंगे। दोस्तों, मंगल जो है साहस, शौर्य और पराक्रम के स्वामी मंगल ग्रह माने जाते हैं। ये व्यक्ति को आत्मविश्वास देते हैं, उसके अंदर ऊर्जा भरते हैं और इसके अलावा मंगल ग्रह आपको भूम भवन का कारक भी माना जाता है। 10 सितंबर 2020 को मंगल ग्रह वक्री होने वाले हैं। अभी मंगल मेष राशि में हैं और मेष राशि मंगल वक्री होंगे और वक्री रहते हुए ये मेष और मीन राशि में भ्रमण करेंगे, गोचर करेंगे। 10 सितंबर 2020 से 4 अक्टूबर 2020 तक मेष राशि में वक्री अवस्था में ही रहेंगे और 4 अक्टूबर से 14 नवंबर तक ये मीन राशि में वक्री अवस्था में रहेंगे। मंगल ग्रह का वक्री अवस्था में होना सभी लोगों के ऊपर प्रभावित करता है, लेकिन यहाँ पर कन्या राशि के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा ये हम विस्तार से जानेंगे। यहाँ पर मंगल जो है मेष राशि के स्वामी हैं और वृश्चिक राशि के भी स्वामी हैं और ये जो अपने राशि में विराजमान है, इसलिए ये जो मंगल का वक्री गोचर होगा बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही प्रभावी रहने वाला है। इस मंगल ग्रह के वक्री होने का और वक्री होते हुए गोचर करने का प्रभाव कन्या राशि के लोगों पर किस तरह प्रभाव होगा, किन चीज़ों में कन्या राशि वालों को लाभ होगा और किन चीज़ों से कन्या राशि वालों को सावधानी रखनी है और क्या-क्या आपको इस दौरान कन्या राशि वालों उपाय भी करने हैं, ये हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर मंगल ग्रह आपके अष्टम भाव में वक्री होंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपसे निवेदन है कि हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें और इस वीडियो को शेयर लाइक जरूर कर दें। दोस्तों, मंगल ग्रह कन्या राशि की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर कन्या राशि वालों के लिए मंगल, मंगल ग्रह का वक्री अवस्था में होना आप लोगों के अष्टम भाव में मंगल ग्रह वक्री होंगे। मंगल का वक्री होना ये आपके लिए कुछ चीज़ों में बहुत लाभदायक रहेगा। तो वहीं एक तो आपको इस दौरान मतलब सावधानी भी बरतनी है, चूँकि आपके अष्टम भाव में गोचर कर रहे हैं तो अष्टम भाव थोड़ा हमारा रुकावट व्यवधान पैदा करना और कई ऐसी चीज़ें होती हैं कि बनी बनाई काम बिगड़ जाते हैं, चाहे नौकरी हो या व्यवसाय हो। लेकिन आपको इस दौरान अचानक लाभ भी देंगे, जैसे कि अगर जो डील होंगे आपके बिजनेस में के सिलसिले से वो लाभदायक रहेंगे। अगर आपने पहले से कोई निवेश किया हुआ है तो इस मंगल की वक्री स्थिति के दौरान कन्या राशि वालों तकरीबन छाछठ दिन तक आपको इस वक्री अवस्था के दौरान मंगल ग्रह ये के द्वारा अगर आप निवेश करते हैं कोई चीज़ तो निश्चित तौर पे बेहद फलदायी साबित होंगे। जो आपने प्रॉपर्टी में निवेश किया हुआ है, भूमि में निवेश किया हुआ है तो वो आपको अच्छा फल देने वाला है, साबित होगा। लेकिन यहाँ कुछ चीज़ों से आपको सावधानी भी रखनी है। आपके अंदर कुछ यानी कि सकारात्मक रहेगी और उस सकारात्मकता के चलते आप अपने नियमित कार्यों में कामयाबी उपलब्धि करेंगे। आपका आत्मविश्वास बना रहेगा, लेकिन इन, इस दौरान आप कुछ ज़्यादा भावुक भी हो सकते हैं। चार अक्टूबर तक जो समय है वो आपके लिए बेहद अच्छा है। वक्री अवस्था में जब तक मंगल मेष राशि में रहेंगे, लेकिन जब चार अक्टूबर से मंगल वक्री अवस्था में होते हुए मीन राशि में गोचर करेंगे तो यहाँ पर आपके सप्तम भाव में आएँगे तो थोड़ा वैवाहिक जीवन पर भी प्रभाव डाल सकते हैं। क्योंकि वक्री अवस्था का मतलब यानी उल्टी चाल तो यहाँ जो उसका प्रभाव होगा कुछ सावधानी आपको जरूर रखनी होगी। एक तो ज़्यादा भावुक हो सकते हैं, वैवाहिक जीवन पर असर पड़ सकता है, वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। वैवाहिक जीवन यानी कि जीवन साथी के साथ अनावश्यक कार्यों बिना वजह से भी आप विवाद कर लेंगे, अपनी वाणी पर कंट्रोल बनाएंगे नहीं तो विवाद की स्थितियां बढ़ सकती है। तो अपनी भावनाओं को आपको नियंत्रण करने की आवश्यकता भी होगी इस दौरान। अंदर से गुस्सा ज़्यादा आपको आ सकता है। तो देखिए, मंगल जो है ऊर्जावान ग्रह है और एग्रेसिव भी ग्रह है, साथ ही साथ मंगल क्रोधी ग्रह है। तो इसमें आपको अपने परिवार के सदस्यों के साथ बात करते समय सावधानी बरतनी है, क्योंकि छोटी-छोटी बातों पर क्रोधित हो सकते हैं, आपका गुस्सा बढ़ सकता है। तो इस दौरान कन्या राशि वालों, आपको यानी कि मंगल के वक्री होने से आपको मंगल इस दौरान गुस्सा भी देंगे, तो गुस्से से में आपको कंट्रोल करना होगा। इस दौरान आप अपने आप को ऊर्जावान महसूस करेंगे। इस दौरान डॉक्टर जो लोग हैं, वैज्ञानिक के क्षेत्र से जुड़े हुए या कोई आर्मी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं या मेडिसिन से जुड़े हुए हैं, तो ये जो इच्छाएं होंगी ये प्रबल रहेंगी और इन चीज़ों में आपको सफलता भी मिलेंगी। और जो लोग प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी अच्छा लाभ मिलेगा, लेकिन यहाँ पर गुस्सा अधिक हो सकता है। और यहाँ पर जो शत्रु विरोधी होंगे, हालांकि शत्रु विरोधी आपके काम में व्यवधान डालेंगे, यानी कि अचानक अड़चने पैदा करेंगे, लेकिन मंगल ग्रह के कारण आपके जो प्रतिद्वंदी होंगे, जो विरोधी होंगे, वो पीछे छोड़ यानी छोड़ देंगे उनको आप और आगे निकलेंगे। मंगल के अशुभ प्रभाव देखने को आपको यहाँ पर मिल सकते हैं, क्योंकि जब आपके अंदर क्रोध ज़्यादा होगा, गुस्सा ज़्यादा होगा, तो कन्या राशि वालों आप क्रोधी अवस्था में किसी से वाद विवाद कर सकते हैं, कोई गलत कार्य कर सकते हैं और अपनी ऊर्जा को गलत कार्यों में लगा सकते हैं। इसलिए आपको सावधानी रखनी होगी। इसके लिए आपको मंगल के उपाय जरूर करने होंगे। जो बिजनेसमैन हैं उनके लिए मंगल बेहद अच्छा रहने वाला है। और नौकरी करने वाले लोगों के लिए यदि बात की जाए तो देखिए, अपने ऑफिस में, अपने कार्य क्षेत्र में, अपनी बॉस से, अपने उच्च अधिकारियों से बात करते समय थोड़ा संयम जरूर रखें और अपने काम से काम करें। जब तक यानी कि आप काम निकालें और किसी से कुछ ना बोलें तो आपके लिए अच्छा रहेगा ये गोचर, वरना आपको दिक्कतें पैदा कर सकता है मंगल का ये जो वक्री अवस्था होगा।
लेकिन यहाँ और अगर बात करें हम आगे तो देखिए अपनी बातों को कहीं भी आप थोपने के लिए प्रयास ज़रूर करेंगे। सहयोगियों से भी वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। नौकरी और व्यापार अचानक से उन्नति के रास्ते भी आपको दिख सकते हैं, क्योंकि स्थितियाँ जो हैं वह वक्री मंगल के कारण कई बार स्थितियाँ परिवर्तित होती नज़र आएँगी। मंगल के साथ चंद्रमा होंगे और ये, ये जो युतियाँ हैं दोनों ग्रहों की, इनके जो परिणाम हैं, चूँकि ये यहाँ पर लक्ष्मी योग भी बना रहे हैं, तो आपको धन में तो कमी नहीं आएगी। अचानक लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में लाभ कमाने के नए नए अवसर मिलेंगे आपको। यहाँ पर आपके परिवार के यानी कि भाई बहनों का सपोर्ट तो मिलता नज़र आएगा, लेकिन किसी बात को लेकर विवाद की स्थिति भी बन सकती है, इसलिए आपको सावधान रहना होगा। इस दौरान जो आपके शत्रु होंगे, विरोधी होंगे, वो आपके काम में दखल दे सकते हैं, इसलिए आपको यहाँ पर सावधानी ज़रूर रखनी होगी। हालाँकि यहाँ पर आपके बड़े भाइयों की मदद भी मिलती नज़र आएगी, सपोर्ट मिलेगा। इस दौरान आपके कुछ रुके हुए काम भी पूरे होंगे जो काफ़ी दिनों से पेंडिंग कार्य थे। मंगल का यह जो वक्री गोचर होगा आपके लिए कन्या राशि वालों पैतृक संपत्ति में लाभ के योग भी बना रहा है। ज़मीन जायदाद रियल एस्टेट में ज़बरदस्त फायदा होगा। अगर आपके पिता की सेहत खराब है, पिता के स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियाँ चल रही है, तो यानी कि उनकी ये सेहत में भी इस दौरान सुधार होता नज़र दिखाई देगा। अगर हम आपके कन्या राशि वालों प्रेम जीवन और पारिवारिक जीवन की बात करें तो इस मंगल के दौरान स्थिति जो है परिवर्तित होती रहेगी। बस आपको थोड़ा सा भावुक होने से बचना होगा, यानी यहाँ पर छोटी-छोटी बातों से आपको रिएक्ट नहीं करना है ज़्यादा। दाम्पत्य जीवन पर आप सावधानी जरूर रखिए। दाम्पत्य जीवन में चूँकि जीवन साथी के साथ थोड़ी वाद विवाद की स्थिति बन सकती है, कुछ चीज़ों में यहाँ पर तहलका मच सकता है, इसलिए आपको सावधानी रखनी है। बीच-बीच में आप अपने जीवन साथी के साथ बहस भी कर सकते हैं, तो या आपसी विचार में मतभेद हो सकते हैं, विचार नहीं मिलेंगे, आप कुछ कहेंगे, आपके जीवन साथी कुछ कहेंगे। जी, ऐसी बातों पर, छोटी-छोटी बातों पर विवाद हो सकता है, तो आपको सावधानी रखनी है, अपने गुस्से और बात पर कंट्रोल बनाए रखना है। ऐसी स्थिति में कन्या राशि वालों आपको संयम भी रखना है, अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना है और इस और धैर्य से काम लें। कोई भी काम आपको इस दरमियान धैर्य से लेना है, क्योंकि वैवाहिक जीवन में मंगल ग्रह का या ये जो वक्री अवस्था गोचर होगा कन्या राशि वालों आपके यानी कि ऊपर प्रभाव डालेगा और इसलिए मंगल के उपाय आपको जरूर करने चाहिए। यदि मंगल के उपाय की अगर हम बात करें तो देखिए, मंगल के उपाय अगर आप करते हैं तो आपके वैवाहिक जीवन में और जो समस्याएँ चली आ रही हैं उनमें सभी समस्याओं से छुटकारा जरूर मिलेगा। यदि मंगल ग्रह की हम बात करें तो देखिए, इस दौरान मंगल ग्रह को सबसे अत्यधिक प्रिय मसूर की दाल होती है। मसूर मंगल ग्रह को बहुत प्रिय होती है, आप किसी गरीब ब्राह्मण को दान करें। साथ ही साथ लाल वस्त्र में अगर आप बांध कर मसूर की दाल किसी गरीब ब्राह्मण को अगर आप या किसी गरीब को आप दान करें तो आपको कई गुना फल मिलता है और मंगल ग्रह मजबूत होते हैं। मंगल ग्रह यानी आपको बहुत ज़्यादा फल प्रदान करते हैं, शुभ फल प्रदान करते हैं।
तो आप वस्त्रों का दान कर सकते हैं, लाल फल का दान कर सकते हैं। मंगलवार के दिन ये सारी चीज़ें करना है आपको और मंगलवार के दिन आप अन्न का और दान कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर हनुमान जी के दाहिने पैर के माथे पर अपने मस्तक पर सिंदूर भी धारण करना है। जो चंदन होता है दाहिने पैर का हनुमान जी का, वो भी धारण करें। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ने के लिए आज ही और अभी सब्सक्राइब जरूर करें और जाते जाते वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए। जय शनिदेव।